गुड मॉर्निंग फ्रेंड, मैं Pratima Singh cuteey FM 5.5 दिल में आपका स्वागत है। मैं आ गई हूँ आज के मुख्य समाचार लेकर के। एट्रिक्स देवास सौदे से कांग्रेस ने देश के साथ धोखा किया, निर्मला। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देवास के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इस्तेमाल करेगी सरकार। साठ डॉक्टर समेत दो सौ बहत्तर लोग कोरोना संक्रमित। डीआईजी कार्यालय के पंद्रह कर्मी भी पॉजिटिव, कुल 2602 लोग संक्रमित। गोरखपुर बना शिमला, न्यूनतम पारा एट the rate छः दशमलव सात। लगातार तीसरे दिन शीतलहर की आगोश में रहा शहर, अधिकतम तापमान भी लुढ़क कर बारह दशमलव पाँच डिग्री पहुंचा। यूपी टीईटी 121 केंद्रों पर 15,230 अभ्यर्थी देंगे परीक्षा, 23 जनवरी को कड़ी सुरक्षा के बीच दो पाली में होगा इम्तहान। सत्ता में आने पर राजनीतिक मुकदमे वापस होंगे, अखिलेश ने कहा। अब्दुल्ला आजम व वरिष्ठ नेताओं पर भाजपा व कांग्रेस ने मिलकर दर्ज कराए मुकदमे। सपा ने शुरू किया 300 यूनिट बिजली मुफ्त पाओ नाम लिखाओ अभियान। घर घर जाकर पार्टी कार्यकर्ता भरवाएंगे फॉर्म, 19 जनवरी से होगा शुरुआत। सात साल के काम नहीं बताते, सत्तर साल का पूछते हैं हिसाब, प्रियंका। कांग्रेस महासचिव ने सोशल मीडिया लाइव संवाद के माध्यम से भाजपा पर साधा निशाना। हर राज्य में सामुदायिक रसोई खोलने की मॉडल योजना बनाए केंद्र सरकार। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, भुखमरी से मौतों पर दो सप्ताह में जवाब दाखिल करें। 2017 के बाद पहली बार सिर्फ बल्लेबाज के रूप में उतरेंगे विराट। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ तीन वनडे मैचों की सीरीज का पहला मुकाबला आज। ऑस्ट्रेलिया में ओमिक्रॉन के रिकॉर्ड मामले, अस्पतालों में बेड कम पड़े। देश के दूसरे सबसे बड़े राज्य में लगा आपातकाल। दुनिया में नए संक्रमित बीस दशमलव इकहत्तर लाख। ये थे अब तक के मुख्य समाचार। कल फिर लेकर के आऊंगी इसी समय मॉर्निंग में। तब तक के लिए नमस्कार।